RD SHARMA SOLUTIONS देख रहे हैं, CLASS 11 है, CHAPTER 11, Trigonometric Equations है, एक्सरसाइज है 11.1। अब है cos theta plus sin theta equal to cos 2 theta plus sin 2 theta। इसमें क्या करेंगे, इस cos को इधर ले आइए और इस sin को इधर ले आइए, तो बनेगा cos theta minus cos 2 theta, यहां बनेगा sin 2 theta minus sin theta। अब cos c minus cos d और sin c minus sin d का फॉर्मूला लगा देंगे, तो 2 sin 3 theta by 2, यानी इसको जोड़ के लिखेंगे और इसको सब्ट्रैक्ट करके लिखेंगे sin theta by 2। ऐसी 2 cos this plus this by 2, this minus this by 2, तो यहां तक तो ठीक हो गया। अब यहां पर ये sin theta by 2, sin theta by 2 और 2, ये आप पहले इसको इधर ले आइए, माइनस में हो जाएगा, मान लीजिए माइनस है और ये इक्वल टू जीरो हो गया। अब इन दोनों से 2 sin theta by 2 common ले लीजिए, 2 sin theta by 2 हमने कॉमन ले लिया, अंदर ये ये आया, ये आया, तो इसमें क्या होगा, या तो sin theta by 2 zero होगा या फिर ये टर्म जीरो होगा, ये वाला टर्म जीरो होगा। तो कैसे बनेगा, देखिए सबसे पहले sin theta by 2, हम sin sin कोई भी एंगल इक्वल टू जीरो होता है तो सीधा सीधा है कि theta by 2 plus n pi is equal to n pi, 2 को यहाँ ले जाइए तो टू एन पाई, यहाँ पर थीटा आपका टू एन पाई आ गया। अब sin theta by 2 minus cos theta by 2 equal to zero, इसका क्या तात्पर्य है, इसको हम कैसे समझेंगे? देखिए इसमें क्या करेंगे, दोनों साइड को आप डिवाइड कर दीजिए, इस इसको मैं ले रहा हूं ये वाले टर्म को, साइन जो भी एंगल है, मान लीजिए साइन एक्स है, sine x minus cos x है, दोनों को आप इसको कॉस कॉस से डिवाइड कर दीजिए, कॉस एक्स और कॉस एक्स, यहाँ भी जीरो है, कॉस एक्स से डिवाइड कर दीजिए, तो ये बनेगा tan x minus one equal to zero, tan x हो जाएगा इक्वल टू वन, तो एक्स क्या है यहाँ पर theta, three theta by two, तो हो गया tan three theta by two equal to one. तो वन की जगह हम क्या लिख सकते हैं, टेन पाई बाय फोर, बस। अब ये tan alpha equal to tan, tan theta equal to tan alpha का फॉर्मूला आ गया, तो tan three theta by two हो गया टेन पाई बाय फोर, ये आपका थीटा हो गया और ये आपका अल्फा हो गया। इसका जनरल सोल्यूशन क्या है, three theta by two equal to n pi plus pi by four. आप टू इस साइड को टू बाई थ्री से मल्टीप्लाई कर दीजिए, ये आ जाएगा आपका। यहाँ से थ्री बाई टू है ना, टू ऊपर ले गए, थ्री नीचे ले गए, इस पूरे को टू बाई थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये टर्म आ जाएगा आपका। Sine the sine theta plus sine two theta plus sine three theta equal to zero. तो अब क्या करेंगे, इन दोनों को आप कंबाइन कर लीजिए और इसका फॉर्मूला आपको पता है sine C plus sine D का, तो two sine two theta cos theta cos theta, इसको डायरेक्ट मैं इसलिए लिख रहा हूं क्योंकि इस पे हम बहुत सारे क्वेश्चंस कर चुके हैं, इसलिए मैं डायरेक्ट बता दे रहा हूं two sine two theta cos theta. इससे क्या होगा, sine two theta sine two two theta आप कॉमन ले सकते हैं, तो ये कॉमन ले लीजिए, मल्टीप्लिकेशन है, तो one plus two cos theta अंदर रहेगा, इसका मतलब या तो साइन टू थीटा जीरो है या one plus cos one plus two cos theta zero है। साइन टू थीटा जीरो का मतलब सीधा टू थीटा एन पाई है, दोनों साइड को टू से डिवाइड कर दीजिए, theta n pi by two आ जाएगा। ये पहला इसका सोल्यूशन हो गया। एक बार एन लेंगे, एक बार एम लेंगे। यहाँ पर one plus two cos theta है, यानी कि two cos theta equal to minus one, यानी कॉस थीटा हो गया माइनस हाफ। इस माइनस हाफ इसको माइनस लिखिए, हाफ की जगह आप कॉस पाई बाई थ्री लिख दीजिए, और अगर आपको माइनस कॉस बाई थ्री, जैसे ये इस माइनस हाफ की जगह माइनस कॉस पाई बाई थ्री कर दीजिए। कॉस पाई बाई थ्री क्या होता है, minus minus cos pi by three क्या होता है, cos pi minus pi by three, cos one eighty minus theta minus cos theta होता है। अब आपका थीटा और pi minus pi minus pi by three को आप इक्वेट कर सकते हैं, तो theta equal to two m pi plus minus two pi by three. ये डायरेक्ट इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि इसके पहले हम ये one plus two cos theta solve कर चुके हैं, तो ये इसका सोल्यूशन आएगा। Sine x plus sine two x plus sine three x plus sine four x, यानी कि इस एक्स की जगह आप थीटा भी तब्दील कर सकते हैं, इक्वल टू जीरो। तो क्या करें, पहले इस साइन फोर एक्स और साइन टू एक्स को साथ ले लीजिए, साइन एक्स और साइन थ्री एक्स को साथ ले लीजिए। अब सीधा आप फॉर्मूला लगाइए अब sine C plus sine D का, तो ये आ जाएगा पहले वाले का, ये वाले और ये वाले का। अभी डायरेक्ट फॉर्मूला आपको पता ही है, है ना, sine C plus sine D हम काफी बार पढ़ चुके हैं, डायरेक्ट मैंने फॉर्मूला लगा दिया। या फिर समझ लीजिए two sine this plus this by two and this minus this by two cos, यहाँ पर भी two sine this plus this by two और cos this minus this by two. तो इससे क्या बना आपका four x four plus two six, six x by two यानी कि थ्री एक्स। यहाँ आपका केवल एक्स बना क्योंकि टू टू कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पर फोर एक्स बाई टू यानी कि टू एक्स और थ्री एक्स माइनस टू यानी कि टू एक्स बाई टू, ये टू टू कैंसिल, ये हो गया। इन दोनों से आप ये टू और कॉस एक्स, टू और कॉस एक्स कॉमन ले लीजिए, टू कॉस एक्स कॉमन ले लीजिए, sine three x plus sine two x आया, इसमें फिर से फॉर्मूला लगा दीजिए, ये होगा two sine this plus this by two और cos this minus this by two, यानी कि आपका आया टू, ये तो टू है ही, sine five x by two और इससे ये आएगा फाइव एक्स बाई टू और ये आ रहा है आपका एक्स बाई टू। तो अब तीन चीजें आ गई, या तो कॉस एक्स जीरो होगा क्योंकि इक्वल टू जीरो है, फोर तो जीरो नहीं हो सकता, या sine five x by two zero होगा, या cos x by two zero होगा, ये तीनों में से एक चीज जीरो होगी। तो सीधा आप इसके इसके फॉर्मूले आपको पता है, ऑलरेडी हम देख चुके हैं। सीधी सी बात है कि ये जो एक्स होगा two n plus one pi by two, यहाँ पर एक और टर्म ले लीजिए एम, क्योंकि sine five x by two का मतलब है five x by two m pi के बराबर होगा, और कॉस एक्स बाई टू इसी की तरह लगा दीजिए x by two equal to, यहाँ पर हम आर ले लेते हैं क्योंकि एन ले लिया एम ले लिया, यहाँ आर ले सकते थे के ले सकते थे, जो आपकी मर्जी है। तो टू के प्लस वन या two r plus one pi by two. अब क्या करेंगे, यहाँ तक तो ये तो ऐसे ही आ जाएगा, यहाँ पर आप इस साइड में दोनों साइड में टू बाई फाइव से मल्टीप्लाई कर दीजिए, इसको टू को ऊपर ले जाइए फाइव को नीचे, तो ये आ जाएगा। यहाँ पर क्या करेंगे, आपको ये टू बस यहाँ ले जाना है, तो टू जैसे यहाँ ले जाएंगे टू टू ये वाला कैंसिल हो जाएगा, तो एक्स हो जाएगा two r plus one pi.
Sine three theta minus sine theta equal to four cos square theta minus two, इसका जनरल सोल्यूशन निकालना है। तो इसके लिए सबसे पहले आप देखिए कॉस टू थीटा क्या होता है। कॉस टू थीटा होता है two cos square theta minus one. फिर से समझिए, कॉस टू थीटा होता है two cos square theta minus one. तो इसमें से ये वाला जो राइट हैंड टर्म है इसे टू कॉमन ले लीजिए। टू कॉमन लेते ही आपका आएगा two cos square theta minus one. Two cos square theta minus one क्या होता है, कॉस टू थीटा, ये तो फॉर्मूला है ही। तो टू कॉस टू थीटा आ गया। अब इसको ले ले जाइए इधर, तो क्या हो जाएगा two cos two theta sine theta minus two cos theta equal to zero. तो इन अब जो अगर इसको मैं ऐसे कर दूं माइनस इक्वल टू जीरो, इन दोनों से two cos two theta two cos theta common ले लीजिए, तो अंदर बचा साइन थीटा माइनस वन। तो या तो ये टर्म जीरो होगा या ये टर्म जीरो होगा, दोनों को अलग अलग लेके चलेंगे। तो टू थीटा सीधा two n plus one pi by two आ जाएगा। अब टू से डिवाइड कर दीजिए, two n plus one pi by four आ जाएगा। साइन थीटा इक्वल टू वन यानी कि साइन थीटा वन कब होगा, साइन पाई बाई टू। अब इसका जनरल सोल्यूशन पता है, थीटा इक्वल और जब पाई बाई टू हो तो m pi plus minus one की पावर एम और ये आपका अल्फा है यानी कि पाई बाई टू, ये आपका टर्म हो जाएगा। Sine two x minus sine four x plus sine six x, इसमें क्या करेंगे, इन दोनों को साथ ले लीजिए, साइन टू एक्स और साइन सी एक्स सिक्स एक्स को, इधर को कॉमन लेंगे, इसमें फॉर्मूला लगाएंगे sine C plus sine D का, यानी कि two sine this plus this by two और this minus this by two. तो क्या बनेगा, ये साइन फोर एक्स वैसे रहेगा, ये आपका फोर एक्स हो जाएगा और ये आपका टू एक्स हो जाएगा। तो बना two sine four x cos two x minus sine four x. अब इन दोनों से sine four x sine four x common ले लीजिए, साइन फोर एक्स कॉमन लेते ही अंदर आएगा two cos two x minus one. Sine four x या तो जीरो होगा या फिर two cos two x minus one zero होगा। तो फोर एक्स सीधा आप एन पाई कर दीजिए, यानी कि एन पाई बाई फोर आ जाएगा एक्स। यहाँ पर टू एक्स, ये जो कॉस टू एक्स है इक्वल टू वन और cos two x will be one by two. One by two की जगह आप कॉस पाई बाई थ्री लिख दीजिए, यानी कि कॉस सिक्सटी डिग्री। इसका मतलब सीधा जनरल सॉल्यूशन लगा दीजिए, एक्स इक्वल टू ये जो सोल्यूशन होता है ये हम ऑलरेडी सीख चुके हैं, तो ये सोल्यूशन इसको लिख दीजिए, ये आपके दो सोल्यूशन हो जाएंगे। अब है tan x plus tan two x plus tan three x, इसका जो क्वेश्चन है वो कुछ इस तरीके से है, tan x plus tan two x plus tan three x equal to zero. तो इस tan थ्री एक्स को हम लिख सकते हैं tan two x plus x, ये लिख सकते हैं ना। इसका फॉर्मूला क्या होगा, tan x plus tan two x by one minus tan x tan two x. इसी को यहां लिखा हुआ है, यही चीज है, जो चीज आई वो यहां से आई है। अब tan x plus tan two x, इसको यहां पर tan x plus tan two x यहां है ही, इन दोनों से ये वाले टर्म और ये वाले टर्म से tan x plus tan two, इसमें भी tan x plus tan two x है, इसमें भी tan x plus tan two x है, इन दोनों टर्म से tan x plus tan two x common ले लीजिए। तो क्या बचा, यहाँ पर वन बचेगा, ये वन आ गया, और यहाँ पर आपका one by one minus tan x tan two x आएगा। यहाँ तक ठीक है, ये बाहर है ही, इसको जरा सॉल्व करना पड़ेगा। ये क्या one plus one by one minus tan x और टेन टू एक्स।
तो ये होगा one minus tan x tan two x, ये plus one by one minus tan x tan two x. ये वन और वन हो जाएगा टू, वन और वन हो जाएगा two, two minus tan x tan two x. अब जो नीचे जो चीज़ आ रही है इसको मैं के मानता हूँ क्योंकि ये बराबर जीरो है। देखिए ये जो नीचे वाला टर्म है, मान लीजिए ये के टर्म है, के इक्वल टू जीरो, तो ये के ऊपर जाके वैसे भी जीरो हो जाएगा, तो क्या लिए बचेगा tan x tan two x और two tan x two minus tan x tan two x, ये ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि या तो ये जीरो है या ये जीरो है, या ये वाला टर्म जीरो है या ये वाला टर्म जीरो है। तो पहले वाले से क्या मिलेगा, tan x plus tan two x equal to zero, इसका मतलब tan x equal to minus equal to minus tan two x. अब आप जानते हैं minus tan minus theta minus tan theta होता है, तो इसको हम लिख सकते हैं tan x equal to tan minus two x. वही चीज़ यहाँ आपको दिख रही है। दूसरे वाले से क्या करेंगे, ये वाला जो टर्म है two minus tan x tan two x equal to zero रखिए तो tan x tan two x two आ जाएगा, ये वाला एक टर्म हो गया। अब यहाँ पर तो हम डायरेक्ट फॉर्मूला लगाएंगे क्योंकि tan theta equal to tan alpha है, यहाँ पर डायरेक्ट फॉर्मूला लगा दीजिए, x equal to n pi minus two x, ये अल्फा हो जाएगा। तो आपका क्या बनेगा, टू एक्स इधर ले आइए, ये थ्री एक्स हो जाएगा, three x equal to n pi, and x हो जाएगा एन पाई बाई थ्री, ये आपका एक हो गया। इस साइड आते हैं, tan x into tan two x equal to two आ रहा है यहाँ पर, tan x into two tan two x equal to two. अब ये टेन टू एक्स है, इसमें हम हम टेन टू एक्स का फॉर्मूला जानते हैं, two tan x by one minus tan square x, ठीक, इक्वल टू टू। अब इसको यहाँ ले जा लीजिए, तो मैं इसको करके बताता हूँ। ये आपका टेन एक्स है, ये देखिए यहाँ से शुरुआत करता हूँ, टेन एक्स हो गया और ये टेन टू एक्स है, टेन टू एक्स की जगह हमने लिखा लिखा two tan x by one minus tan square x equal to two. इसको यहाँ ले जा रहे हैं तो tan x two tan square x हो गया equal to two one minus tan square x, ये बनेगा two tan square x equal to two minus two tan square x, ठीक। अब आप देखें इसमें टू टेन स्क्वायर एक्स यहाँ पर आ गया और minus two tan square x यहाँ इसको यहाँ ले जाइए, टू टेन स्क्वायर एक्स यहाँ ये यहाँ पर आएगा तो टू प्लस में आएगा, ये इधर आके प्लस हो जाएगा, two tan square x plus two tan square हो जाए हो जाए हो जाएगा two four tan square x equal to two. वही यहाँ आप आप देख रहे हैं four tan square x equal to two. दोनों साइड फोर से डिवाइड कर दीजिए तो टेन स्क्वायर एक्स हो जाएगा वन बाई टू। अब tan square x equal to ये आपका वन बाई टू की जगह आप लिख सकते हैं वन बाई रूट टू, है ना, यानी कि tan pi by four, one by root two लिख सकते हैं। इसका जनरल सोल्यूशन हमारे पास है ही, एक्स हो जाएगा m pi plus minus tan inverse of one by root two, यानी कि tan inverse of one by root two is nothing but pi by four. यहाँ आप tan inverse one by root two भी लिख सकते हैं, पाई बाई फोर भी लिख सकते हैं, ये इसका सोल्यूशन हो जाएगा। अब है tan theta plus tan two theta equal to tan theta plus two theta. देखिए इसको कैसे किया हमने, क्वेश्चन किस तरीके से था, क्वेश्चन कुछ इस तरीके से है, tan theta plus tan two theta equal to tan three theta. तो इस टेन थ्री थीटा की हमने हमने लिखा tan theta plus two theta. अब टेन ए प्लस बी का फॉर्मूला लगा दिया, tan A plus tan B by one minus tan A tan B, और इसको इधर ले आए, तो इसको इधर ले आए तो माइनस में आ जाएगा ये, इसको यहाँ ले आए और tan theta plus two theta से इसको खोल दिया। अब इसमें क्या फायदा हुआ यहाँ लाने से, देखिए ये एक टर्म है tan theta plus two tan two theta, यहाँ पर टर्म है tan theta plus two theta, तो इन दोनों से tan theta plus tan two theta common ले लीजिए। यहाँ पर कॉमन ले लिया, बचा क्या, यहाँ वन बचेगा, one minus one by one minus tan theta tan two theta. अब इसको उसी तरीके से सॉल्व कर लेंगे जैसे पहले वाला क्वेश्चन किया। देखिए सबसे पहला ये tan theta plus tan two theta ये जीरो होगा, इसका मतलब ये है कि टेन थीटा होगा ये वाला, ये जीरो जीरो होगा, या फिर अब देखिए ये जो ऊपर वाला टर्म है इसको जब सॉल्व करेंगे, इसको मैं सॉल्व करता हूँ ये वाले को, one minus one by one minus tan theta tan two theta, तो क्या बनेगा, इसको ले जाइए ऊपर, one minus tan theta tan two theta, ये आ जाएगा minus one by one minus tan theta tan two theta. तो ये वन वन कैंसिल हो गया, minus tan two theta tan theta आ गया। अब नीचे का तो कोई मतलब नहीं होता क्योंकि बराबर जीरो है, यहाँ जा जाके जीरो हो जाएगा, तो इसको हटा दीजिए, मतलब ये वाले टर्म को तो आप भूल ही जाइए। यहाँ पर ये वन वन कैंसिल हो गया तो केवल minus tan theta tan two theta बना। तो अब इससे क्या सोल्यूशन बनेगा, इसको हटा दीजिए। एक तो या तो टेन थीटा जीरो होगा जो यहाँ लिया, या टेन टू थीटा जीरो होगा जो यहाँ लिया, या फिर tan theta plus tan two theta equal to zero होगा। ये तीन हो गए। अब tan theta equal to zero, इसका मतलब थीटा इक्वल टू एन पाई है, तो इसका सोल्यूशन आ गया। Tan two theta equal to zero यानी कि two theta equal to n pi, यानी कि एन पाई से डिवाइड कर दीजिए टू को, तो एन पाई बाई टू, ये दो इसके सोल्यूशन आ गए इसके इसके। अब यहाँ पर बात बनती है tan theta plus tan two theta की। Tan theta plus tan two theta में हमने क्या किया कि इसको थोड़ा कुछ इस इस तरीके से लिखिए, या टेन टू थीटा का आप फॉर्मूला लगाइए। आपको याद है टेन टू थीटा का फॉर्मूला कैसे लगा था, देखिए टेन टू थीटा का हमने यहाँ फॉर्मूला लगाया था two tan x by one minus tan square x. तो यहाँ पर है tan theta plus two tan, ये टेन टू थीटा की जगह two tan x two tan theta by one minus tan square theta. देखिए two tan theta by one minus tan square theta, इसी को लगाया यहाँ पे, यहाँ पर आ गया। अब जरा इसको सॉल्व कर लेते हैं, बराबर जीरो है, ध्यान रखिएगा। इसको इससे मल्टीप्लाई करिए, tan theta one minus tan square theta, यहाँ पर आएगा प्लस टू टेन थीटा। अब बराबर जीरो है तो नीचे वाले का हम कंसिडर भी नहीं करेंगे, one minus tan square theta zero ही है। यहाँ पर क्या बनेगा, tan theta minus tan cube theta plus two tan theta. तो two tan tan theta tan theta minus tan cube theta minus two theta, इसको करने की आवश्यकता आप इसलिए नहीं है, क्यों, क्योंकि मैं आपको बताता हूँ। इनसे आप टेन थीटा पहले कॉमन ले लीजिए, इससे ही ले लीजिए, बल्कि इससे ही ले लीजिए, फिर हम सॉल्व करेंगे, या फिर पहले ही आप टेन थीटा कॉमन ले लीजिए। तो क्या बनेगा, one plus two by one minus tan square, तो tan theta equal to zero, इसका तो हम सोल्यूशन ले ही चुके हैं, तो इसको भूल जाइए। अब बचा one plus two by one minus tan square, तो ये क्या बनेगा, इसको ले जाइए ऊपर, वन माइनस टेन स्क्वायर इसके साथ हो गया plus two by one minus tan square, क्योंकि बराबर जीरो है तो इसकी तो कोई वैल्यू नहीं रहेगी। One minus tan square plus two यानी कि थ्री माइनस टेन स्क्वायर हो गया, है ना। तो टेन स्क्वायर कितना हो गया, थ्री, तो टेन कितना हो गया, root three, plus minus root three, यही यहाँ पर आया है, tan theta equal to plus minus root root three. तो ये इसका सोल्यूशन होगा। अगर आप चाहें तो रूट थ्री की जगह टेन की वैल्यू रख के, क्योंकि आप जानते हैं रूट थ्री किसकी वैल्यू होती है, टेन की, तो टेन की वैल्यू रख के यहाँ पर आप इसको tan theta equal to tan alpha से भी सॉल्व कर सकते हैं। ऐसा सोल्यूशन है, क्योंकि बुक में ये सवाल उत्तर दिया हुआ है इसलिए इसको रख दिया, अदरवाइज आप इस तरीके से भी कर सकते हैं इसको। इसका भी सोल्यूशन ऐसे निकालेंगे क्योंकि आप जानते हैं रूट थ्री की वैल्यू टेन में क्या होती है। अब है tan three theta plus tan theta equal to theta plus tan theta equal to two tan two theta. अब इस टू टेन टू थीटा को आप लिख सकते हैं tan two theta plus tan two theta. तो एक को इधर ले आइए और इस टेन थीटा को इधर ले आइए, तो क्या बनेगा tan three theta minus tan two theta और tan two theta minus tan theta. अब इसको देखिए, ये यहाँ पर जो है tan three theta minus tan two theta, इसको हम क्या कर सकते हैं, इसको हम ऊपर नीचे कैसे लिखेंगे, ये ये tan three theta minus tan two theta है, इसको देखिए अगर हम टेन थीटा लिखते हैं तो इसको हम लिख सकते हैं tan three theta minus two theta, इसका मतलब हुआ tan three theta minus tan two theta by one plus tan three theta into tan two theta, है ना, फॉर्मूला लगा दिया। तो इस tan three theta minus tan three theta minus tan two theta की जगह क्या लिख सकते हो, इसको यहाँ ले जाइए तो tan three theta minus tan two theta की जगह लिख सकते हैं tan theta into one plus tan theta tan three theta tan two theta, तो यहाँ इस यही लिख दिया है। सिमिलरली इसके लिए होगा, हम टेन थीटा को फिर से लिख सकते हैं टेन, इस बार लिखेंगे टू थीटा माइनस थीटा, यहाँ पर क्या आएगा tan two theta minus tan theta by one plus tan two theta tan theta, और यहाँ टेन थीटा रहेगा, यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे तो tan tan two theta minus theta को हम लिख सकते हैं tan theta into one plus tan two theta tan theta. ठीक, अब हम क्या करेंगे, इसको यहाँ लाएंगे, टेन थीटा कॉमन ले लेंगे, क्या बचेगा one plus tan theta tan two theta minus, क्योंकि यहाँ ले आए ना, माइनस वन माइनस वन और minus tan two theta tan theta, इससे वन वन हटा दीजिए, ये कैंसिल हो गया, आपका बना tan three theta tan two theta minus tan two theta tan theta, इससे टेन टू थीटा कॉमन ले लीजिए, तो टेन थीटा हमने ले लिया था ही कॉमन, टेन टू थीटा भी ले लिया, तो ये दोनों कॉमन हो गया, बचा tan three theta minus tan theta. तो क्या होगा, या तो टेन थीटा जीरो होगा या टेन टू थीटा जीरो होगा या tan theta minus tan tan three theta minus tan theta zero होगा। तो पहला देखिए ये वाला तो सिंपल आ जाएगा two theta equal to zero, यानी कि जो tan tan two theta zero हमने जो लिया उसमें टू थीटा सीधा एन पाई आएगा, डिवाइड बाई टू कर दीजिए इसको, तो एन पाई बाई टू आ गया ये। अब आइए इस पर ये वाले पहले ये सारा कंप्लीट कर लेते हैं, tan theta equal to zero कर लेते हैं। Tan theta equal to zero मतलब theta equal to m pi, या एन लिया है तो एम ले लेंगे। अब tan three theta minus tan theta, इसके लिए क्या करेंगे, टेन थीटा यहाँ रखेंगे, टेन थीटा को यहाँ ले जाएंगे, थ्री थीटा यहाँ पर, थीटा यहाँ पर। तो अब यहाँ पर tan theta equal to tan alpha वाला आ गया, इसमें क्या करना है, थ्री थ्री थीटा हो गया एन पाई प्लस ये थीटा। अब थीटा को इधर ले आइए, तो थ्री थीटा माइनस थीटा होगा टू थीटा, टू थीटा बराबर एन पाई, थीटा हो जाएगा एन पाई बाई टू, तो ये आपका एन पाई बाई टू और एम पाई, ये इसके सोल्यूशन है। अब sine theta plus cos theta equal to root two, इसको जो सोल्यूशन करना है इसमें इसको आर, ये जो ये वाला जो टर्म है वन और ये वाला जो टर्म है वन, इसको आर कॉस थीटा और इस तरीके से आर साइन थीटा रखते हैं। लेकिन यहाँ पर हमको क्लियर दिख रहा है कि अगर हम दोनों साइड को वन बाय रूट टू से मल्टीप्लाई कर दें और डिवाइड कर दें तो वन बाय रूट टू हो जाएगा, ये भी वन बाय रूट टू हो जाएगा और ये वन बाय ये रूट टू है तो ये बेसिकली वन हो जाएगा। तो one by root two sine theta, one by root two cos theta equal to one. अब हम जानते हैं कि one by root two cos forty five degree sine forty five degree ये दोनों वन बाय रूट टू होते हैं। कहने का मतलब इसकी जगह हम साइन फोर्टी फाइव लिख सकते हैं और इसकी जगह हम कॉस फोर्टी फाइव लिख सकते हैं। अब देखिए sine A cos B plus cos A sine B, सीधा मतलब हुआ कॉस ए माइनस बी, यानी cos theta minus pi by four का फॉर्मूला हो गया इक्वल टू वन। वन को हम लिख सकते हैं कॉस जीरो, क्योंकि कॉस जीरो वन होता है। अब इसको हम cos theta equal to cos alpha वाले फॉर्मूला से लिखेंगे, theta minus pi by four will be equal to two n pi, pi by four को इधर ले आइए, two n pi plus pi by four. अब चाहे तो आप इसमें से पाई बाय फोर कॉमन ले सकते हैं, ये एट एन प्लस वन आएगा। नेक्स्ट वाले में क्या है, दोनों साइड को आप टू से डिवाइड कर दीजिए, तो ये होगा root three by two cos theta, ये होगा वन बाई टू साइन थीटा और ये वन बाई टू। तो यहाँ पर ये जो रूट थ्री बाई टू है ये हम लिख सकते हैं कॉस पाई बाई सिक्स, क्योंकि cos thirty degree root three by two होता है, यहाँ लिख दिया। ये वन बाई टू है, साइन पाई बाई सिक्स यानी कि one by sine thirty degree one by two होता है, तो वन बाई टू की जगह हमने साइन थर्टी डिग्री लिख दिया। अब ये देखिए ये जो फॉर्मूला हुआ वो cos theta minus pi by six का फॉर्मूला हो गया। तो आप theta minus pi by six को माइनस पाई बाई सिक्स को बराबर करेंगे two n two n pi plus आपका पाई बाई थ्री है ना, two n pi plus plus है ये two n pi plus minus pi by three. अब इस माइनस पाई बाई सिक्स को यहाँ ले आइए, प्लस पाई बाई सिक्स करिए, तो एक बार आप प्लस लेंगे तो ये आएगा, एक बार माइनस लेंगे तो ये आएगा, क्योंकि ये ऑलरेडी हम कर चुके हैं इसलिए मैंने डायरेक्ट इसको बता दिया।
अब यहाँ पर क्या करेंगे, दोनों साइड को आप रूट टू से डिवाइड कर दीजिए, मतलब यहाँ पे वन बाय रूट टू, यहाँ पे वन बाय रूट टू और यहाँ भी वन बाय रूट टू। ये क्या बनेगा, ये sine forty five degree cos forty five degree, तो ये आपका फॉर्मूला बन गया cos theta minus pi by four का। ये आप वन बाय रूट टू की जगह कॉस पाई बाय फोर लिख सकते हैं। तो सीधा सीधा आ गया theta minus pi by four equal to two two n pi plus minus pi by four. Pi by four को ये माइनस में है, इधर ले जाइए, प्लस करिए इसको, एक बार प्लस लीजिए एक बार माइनस लीजिए, ये आपका सोल्यूशन आएगा। अब cosec theta equal to one plus cot theta, cosec को वन बाय साइन कर दीजिए, वन प्लस कॉट थीटा को one plus cos theta by sine theta कर दीजिए, तो ये होगा one by sine equal to one plus cos by sine, तो क्या आया वन बाय साइन होगा sine plus cos by sine, sine sine cancel, sine plus cos आपका वन आ गया। अब दोनों साइड को रूट टू रूट टू से डिवाइड कर दीजिए, तो ये वन बाय रूट टू, यहाँ भी वन बाय रूट टू और यहाँ वन बाय रूट टू। तो इसकी जगह आप साइन पाई बाय फोर यानी कि साइन फोर्टी फाइव डिग्री, इसकी जगह कॉस पाई बाय फोर यानी कि कॉस फोर्टी फाइव डिग्री, तो ये बन गया आपका cos theta minus pi by four का formula. Cos theta minus pi by four, यहाँ वन बाय रूट टू की जगह आप कॉस पाई बाय फोर रख दीजिए, तो theta minus pi by four हो गया आपका two n pi plus minus pi by four, इसको यहाँ ले आइए, प्लस पाई बाय फोर होगा, एक बार प्लस लीजिए एक बार माइनस लीजिए। तो ये आपकी एक्सरसाइज हुई Trigonometric Equations की। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी आप सभी की।